अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English literature पे वेलकम कहती हूँ। आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने जा रहे हैं पास्ट परफेक्ट टेंस की। इसमें हम लोग नेगेटिव सेंटेंस के स्ट्रक्चर को देखेंगे और उनकी फॉर्मेशन को देखेंगे और सेंटेंसेस की एग्जांपल्स के थ्रू हम लोग इस टेंस को, यानी कि पास्ट Perfect Negative को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। प्रीवियस लेक्चर्स अगर आपने नहीं सुने, टोटल ट्वेंटी लेक्चर्स बना चुकी हूँ टेंसेस के ऊपर, तो वो सुन लीजिएगा। उनको सुन के ऐसा होगा कि आपकी राइटिंग स्किल काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। मैंने उसमें कई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट टिप्स दी हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे और इसके अलावा आपको टेंसेस पे भी ग्रिप हो जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप टाइम को वेस्ट किए बगैर जो हमारा आज का टॉपिक हम करते हैं शुरू, past perfect tense negative sentences. Previously जब हम लोगों ने सिंपल सेंटेंस देखी तो हम लोगों ने इसकी डेफिनेशन को इन डेप्थ अंडरस्टैंड कर लिया था डिटेल डिस्कशन के साथ। अब मैं सिर्फ ओवरव्यू देती हूँ डेफिनेशन का कि इसका मतलब होता है पास्ट इन पास्ट टेंस, मतलब ऐसा एक्शन जो कि पास्ट में हुआ होता है और उससे पहले भी एक एक्शन जो है वो हो चुका हुआ होता है, उसको कहते हैं पास्ट परफेक्ट। इसको प्लूपरफेक्ट भी कहते हैं। ठीक है, पास्ट परफेक्ट किसे कहते हैं कि एक एक्शन जो कि पास्ट में हुआ था और उससे पहले भी एक एक्शन हो चुका था, उसको हम कहते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस। अब हमने साथ ही बात की थी कि पास्ट परफेक्ट टेंस जो है उसका पर्पस जो है, उसका फंक्शन क्या है। उसका फंक्शन नंबर वन तो यही है कि पास्ट एक्शन हुआ था, उससे पहले एक्शन हो चुका हुआ था, वो बताना। और नंबर टू क्या है कि सेंटेंस का स्ट्रक्चर जो मर्जी हो, बेशक इवेंट ए और इवेंट बी सीक्वेंस में लिखा हो या बेशक पहले इवेंट बी लिखा हो और बाद में इवेंट ए लिखा हो, पास्ट परफेक्ट टेंस का मतलब यही होता है कि जो इवेंट पहले हुआ था उसको बताना, और इसमें हैड का यूज़ किया जाता है। जैसे कि एग्जांपल देखिए स्क्रीन पे, I had saved my documents before the computer crashed. Computer crashed होने से पहले मैं अपने डॉक्यूमेंट्स सेव कर चुका था। ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, I had save my documents, ये पहले वाला काम हो चुका था, फिर बिफोर द कंप्यूटर क्रैश्ड ये दूसरे वाला काम था। तो हम लोगों को कैसे पता लगा कि I had save my document पहला काम था और कंप्यूटर क्रैश दूसरा? हैड की यूज़ की बेस पे। हैड ने बताया कि एक काम पहले हुआ था और बाकी वाला दूसरा हुआ था बाद में। इसके बाद दूसरी देखिए example, he was very tired because he had not slept well.
अब यहाँ पे ही वॉज़ वेरी टायर्ड वो बहुत थका हुआ था because he had not slept well क्योंकि वो सही से नहीं सो चुका था। ठीक है? अब क्या हुआ यहाँ पे? ये जो he had not slept well ये एक्शन पहले हुआ था ही वॉज़ वेरी टायर्ड ये एक्शन बाद में हुआ था। पता कैसे लगा? हैड की यूज़ की बेस पे। तो बेसिकली हैड कहाँ पे यूज़ होता है? परफेक्ट टेंस के अंदर यूज़ होता है प्रेजेंट सॉरी पास्ट परफेक्ट के अंदर। और इस टेंस का पर्पस क्या होता है कि पास्ट में जो एक्शन हुए थे, उससे पहले एक एक्शन हो चुका था, उसको बताना। मतलब एक एक्शन से पहले जो एक एक्शन हुआ था, उसको बताना, या फिर सिंपली इसको पास्ट इन पास्ट भी कहा जाता है और इस टेंस को प्लू परफेक्ट भी कहते हैं। अच्छा अब हम बात करते हैं आगे कि जो पास्ट अब प्रॉपर डेफिनेशन देखनी हो आपने तो पास्ट परफेक्ट टेंस ऐसा वर्ब है जो रिप्रेजेंट करता है एक एक्शन को जो ऑलरेडी पास्ट के अंदर ही ख़त्म हो चुका होता है। ठीक है? ये आप डेफिनेशन नोट कर सकते हैं। इसके अंदर ऑक्सिलरी वर्ब हम हैड यूज़ करते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म करते हैं यूज़ क्योंकि अब ये नेगेटिव सेंटेंस है, इसके अंदर नोट का वर्ड यूज़ किया जाता है और जो नोट है वो हैड के बाद में लगाया जाता है। ठीक है? अब हम हैड नोट को ऐसे भी लिखते हैं और हैड नोट को ऐसे भी लिखते हैं। जो हम हैड नोट को ऐसे लिखते हैं, इसको हम लोग कंट्रक्शन कहते हैं। कंट्रक्शन क्या होता है? कंट्रक्शन होता है बीच में से एक आधा वर्ड ओमिट करके कनेक्टेड कर देना। जैसे कि ये हैज़ नोट की कंट्रक्शन फॉर्म है, ये I comma D I had की कंट्रैक्शन फॉर्म है, ठीक है? तो कंट्रैक्शन कहते हैं किसको? जिसमें हम एक आधे वर्ड को ओमिट करके साथ जोड़ देते हैं, जैसे कि यहाँ पे हैड नोट को जोड़ा गया। तो हम हैड के बाद नोट यूज़ करते हैं। नोट क्यों? क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस है। नेगेटिव सेंटेंस मतलब निगेशन करना किसी चीज़ की, मनफी जुमले बनाना, ठीक है? अब स्ट्रक्चर देखें, पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर हैड आएगा, फिर नोट आएगा, फिर थर्ड फॉर्म ऑफ़ वर्ब आएगी, फिर ऑब्जेक्ट आएगा। और पहचान क्या है इसकी उर्दू हिंदी में? सेंटेंस के अंदर नहीं का वर्ड यूज़ होगा और चुका था, चुकी थी, चुके थे, इस तरह के वर्ड यूज़ होंगे सेंटेंस के लास्ट में। एग्जाम्पल देखें I had not finish the work मैं काम ख़त्म नहीं कर चुका था। She had not gone वो जा नहीं चुकी थी। The train had not just left when I arrived at the station जब मैं स्टेशन पे पहुँच गई थी तो ट्रेन नहीं जा चुकी थी। We had not played video games हम वीडियो गेम नहीं खेल चुके थे। He had not beaten chess easily Harry had not become a successful marker. They had not cut the tree last week. She had not drawn a good painting. इसके बाद फिर नेक्स्ट देखें।
He had not eaten all the snacks अब यहाँ पे भी वो सारा स्नैक्स नहीं खा चुका था। मतलब एंड पे चुका था और नहीं का वर्ड सेंटेंस सेंटेंस में इस्तेमाल हो रहा है। और इसके अलावा अगर हम इंग्लिश का स्ट्रक्चर देखें तो पहले सब्जेक्ट है, फिर हैड है, फिर नॉट है, फिर हमारा वर्ब की थर्ड फॉर्म है एंड then object. ऐसे नेक्स्ट एग्जांपल देखें John had not found a new job John को नई जॉब नहीं मिल चुकी थी। My dad had not gone to California मेरे अब्बू कैलिफ़ोर्निया नहीं जा चुके थे। She had not hurt me when I was a child they had not felt on a playground I had not driven a car yesterday I had not told all the truth फिर है we had not bought new clothes मतलब सब सेंटेंस में अगर हम इनकी उर्दू करते हैं तो यही बन रहा चुका था, चुकी थी वर्ड आ रहे हैं, बीच में नहीं आ रहा है। जैसे we had not bought a new clothes हम नए कपड़े नहीं खरीद चुके थे। फिर they had not won a cricket match वो क्रिकेट नहीं जीत चुके थे। She had not watched a horror movie वो खौफनाक मूवी नहीं देख चुके थे। Alina had not made an ice cream cake ice cream cake नहीं बना चुकी थी। ठीक है? बिल्कुल ऐसे चल रहा है। I had not worn the new T shirt at the exhibition मैं नुमाइश पे नई टी शर्ट नहीं पहन चुका था। We had not spent all the money हम सारा पैसा नहीं खर्च चुका कर चुके थे। I had not run a mile when I was younger जब मैं छोटा हुआ करता था तो मैं एक माइल नहीं दौड़ दौड़ चुका था। ठीक है? अब यहाँ पे एक और चीज़ मैंने बताया था। ये तो स्ट्रक्चर समझ लग गया आपको कि हम पहले क्या करें सब्जेक्ट यूज़ कर रहे हैं, फिर हम लोग इसके अंदर हैड यूज़ कर रहे हैं, फिर हैड के बाद नॉट फिर सब्जेक्ट सॉरी फिर हैड के बाद नॉट फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म फिर ऑब्जेक्ट हमारा आ रहा है। ठीक है? ये सीक्वेंस तो हम लोगों को समझ लग चुका हुआ है। हम लोगों ने चुका था, चुकी थी कि पहचान भी देख ली थी और मैंने एक पॉइंट कहा था पास्ट इन पास्ट यानी कि फ़ंक्शन ये भी होता है कि पास्ट के जो एक्शन हुआ होता है, उससे पहले एक एक्शन हुआ होता है, उसको बताता है। क्योंकि पास्ट परफेक्ट वही होता है कि एक पास्ट में एक्शन हुआ और उससे पहले जो एक्शन हुआ उसको कहते हैं पास्ट Perfect टेंस। जैसे कि ये देखें the train had not just left when I arrived at the station. अब ये when I arrived at the station ये पास्ट का एक्शन बी था, जबकि the train had not just left ये पास्ट का एक्शन ए था। पता कैसे लगा? हैड की बेस पे। ठीक है? क्लियर तो हमें व्हेन से भी यूज़ हो रहा है ये वाली बात, व्हेन से भी क्लियर हो रही है, लेकिन हम लोगों ने हैड को देखना है, जो हमारे लिए सिंपल लाइक वो है एग्जाम्पल है अंडरस्टैंड करने के लिए, सिंपल ट्रिक है हमारे लिए अंडरस्टैंड करने के लिए कि जहाँ पे हैड लगा इट मीन्स वो एक्शन पास्ट में पहले हो चुका हुआ था। ठीक है? तो ये था ऑल अबाउट नेगेटिव टेंस। अब मुझे लगता है कि आपको पास्ट Perfect Negative भी अच्छे से क्लियर हो चुके होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंटेरोगेटिव की बात करेंगे। Thank you for watching this video. दुआ में खास याद रखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।